दोस्तों, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर Renaissance से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए थे और आज की वीडियो में मैं इनके आंसर बताने जा रहा हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। तो हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट है। तो इसमें पूछा जा रहा है कि the Renaissance is also known as, यानी ये जो Renaissance है वो इनमें से किस और नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों, जो Renaissance है इसको हम द एज ऑफ शेक्सपियर के नाम से जानते हैं और इसी को ही हम द एलिजाबेथन एज के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन करेक्ट है, the age of Shakespeare, option B. और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें पूछा जा रहा है कि the Renaissance period in English literature is is no is also known as dash और डैश, यानी कि जो Renaissance पीरियड है वो इंग्लिश लिटरेचर में किस नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों, मैंने अभी आपको बताया कि ये द एलिजाबेथन एज के नाम से जाना जाता है और जो Renaissance है इसी को ही हम द एज ऑफ शेक्सपियर के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन करेक्ट है, सी वाला, बोथ ए एंड बी। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, इसमें पूछा जा रहा है कि the child sorry the chief characteristic of the Renaissance was, यानी Renaissance का जो चीफ, Renaissance की जो चीफ कैरेक्टरिस्टिक बताना है इसमें हमें, यानी जो मुख्य विशेषता है वो क्या थी। तो दोस्तों Renaissance का जो चीफ कैरेक्टरिस्टिक्स है वो ह्यूमनिज्म है। तो यहाँ पर ये वाला सी वाला जो ऑप्शन है ये करेक्ट है। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें पूछा जा रहा है कि the greatest dramatist of Renaissance was, यानी जो Renaissance के जो ग्रेटेस्ट ड्रामेटिस्ट रहे हैं उनका नाम क्या है। तो दोस्तों जो सबसे ग्रेटेस्ट ड्रामेटिस्ट हैं Renaissance के, उनका नाम है विलियम शेक्सपियर। तो यहाँ पर ये फर्स्ट वाला ऑप्शन सही है, शेक्सपियर यानी विलियम शेक्सपियर। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, इसमें लिखा है कि who is known as the father of humanism, यानी कि द फादर ऑफ ह्यूमनिज्म के नाम से किसको जाना जाता है इनमें से। तो दोस्तों द फादर ऑफ ह्यूमनिज्म से जाने जाते हैं पेट्रार्क, ये वाला ऑप्शन पहला वाला जो है पेट्रार्क इज करेक्ट. और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें पूछा जा रहा है कि the hundred years war was between, यानी कि द हंड्रेड ईयर्स जो वॉर था वो किसके बीच में था। तो दोस्तों ये इंग्लैंड एंड फ्रांस के बीच में था। तो यहाँ पर ये लास्ट वाला क्वेश्चन आंसर जो है ये करेक्ट है, सॉरी जो लास्ट वाला ऑप्शन है ये करेक्ट है, इंग्लैंड एंड फ्रांस। तो इस तरह से जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें पूछा जा रहा है कि which city is often called the birth place of Renaissance.
यानी कि जो विच सिटी यानी कौन से सिटी को हम the birth place of Renaissance के नाम से जानते हैं, यानी कि किस सिटी को, ऑफन मतलब होता है अक्सर, यानी कि किस सिटी को अक्सर बर्थ बर्थ प्लेस कहा जाता है Renaissance के। तो दोस्तों इसको, इसका आंसर है फ्लोरेंस, क्योंकि फ्लोरेंस को ही बर्थ प्लेस कहा जाता है Renaissance के। तो यहाँ पर option C Florence is correct. और जो नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों इसमें लिखा है कि the Renaissance first began in, यानी कि जो सबसे पहले Renaissance कहाँ स्टार्ट हुआ, तो दोस्तों ये इटली में स्टार्ट हुआ। तो जो ऑप्शन सी है यहाँ पर इटली is correct. और जो नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों इसमें पूछा जा रहा है कि which period is also called the Elizabethan period और द एज ऑफ शेक्सपियर, यानी कि किस पीरियड को the Elizabethan age, sorry the Elizabethan period और द एज ऑफ शेक्सपियर के नाम से जानते हैं। दोस्तों अभी हमने ऊपर देखा कि Renaissance पीरियड को ही हम द एलिजाबेथन एज और द एज ऑफ शेक्सपियर के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन जो है the Renaissance period is correct. और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों इसमें लिखा है कि Renaissance मीन्स, Renaissance का मतलब क्या होता है, रीबर्थ होता है दोस्तों, और री अवेकनिंग भी होता है। तो यहाँ पर ये फर्स्ट वाला सही है। इसी तरह से जो नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, तो दोस्तों इसके ये एन इंट्रोडक्शन से है, कमला दास जी की जो पोएम है, और इसका आंसर मैं बता चुका हूँ। तो नीचे जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उनके मैं आंसर बता चुका हूँ दोस्तों। दोस्तों ये कुछ क्वेश्चन थे आपके Renaissance से। तो दोस्तों आपके पेपर है बाईस तारीख को कल, तो उसके लिए आप लोगों को बेस्ट ऑफ लक। तो मैं मिलता हूँ दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।